Hello friends, welcome to our channel puja's kitchen vlogs. मैं पूजा आज आप लोगों के लिए Bilkul restaurant स्टाइल में restaurant के जैसे pasta बनाऊंगी, pasta बनाना बताऊंगी। तो चलिए देर ना करते हुए फटाफट से बना लेते हैं ये यमी सा pasta. Pasta बनाने के लिए मैंने पानी उबाला है, उसमें डाला है नमक और डालेंगे फिर उसमें pasta. Pasta बॉईल हो जाएगा, उसे छान लेंगे और एक बड़े बर्तन में हम पास्ते को ट्रांसफ़र कर देंगे। मैंने कुछ वेजिटेबल्स काटा है, बीन्स, प्याज, गाजर। आप अपने मनचाहा और वेजिटेबल्स काट सकते हैं। पास्ते को हम मैरिनेट करेंगे chilli flakes, garlic powder, ginger powder, oil, नमक और मैंने डाला है टोमेटो केचप। इसे अच्छे से हम मिक्स कर देंगे और इसे मैरिनेट होने के लिए जब तक रख देंगे तब तक कि हम अपना फ्राई अलग का प्रोसेस कर लेते हैं। फ्राई पैन रखा है मैंने, इसमें डालेंगे ऑयल। प्याज को जो pasta को जो हमने मैरिनेट करके रखा है, इससे पास्ते में बहुत अच्छा एक फ्लेवर आ जाता है, बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। pasta वाइट मतलब फीका नहीं रहता है। तो हम तेल गरम हो जाएगी, हम उसमें डालेंगे प्याज। प्याज को अच्छे से फ्राई करेंगे, थोड़ा सा नमक डालेंगे। ध्यान रखेंगे हमने पास्ते में बॉईल करते वक्त भी नमक डाला है और उसे मैरिनेट करते वक्त भी थोड़ा सा नमक डाला है। हम अपने सारे वेजिटेबल्स डाल देंगे जो कट करके रखा होगा हमने। आप अपने मन चाहा वेजिटेबल्स जो मन में हो आप डाल सकते हैं। जितना वेजिटेबल्स डालेंगे उतना अच्छा कलरफुल होगा। हम इसे फ्राई करेंगे जब तक कि हमारा सारे वेजिटेबल्स सॉफ्ट ना हो जाए। और अब हम अपना मैरिनेट किया हुआ pasta उसमें डाल देंगे और मसाले के साथ पास्ते को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें ऊपर से डालेंगे सोया सॉस और ये मैंने डाला है सीजवान का चटनी। ये Bilkul ऑप्शनल है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसे डालने से हमारा pasta जो है और ज़्यादा चटपटा और स्पाइसी हो जाएगा। और देखिए कितना बढ़िया सा कलर आया है, कितना चटपटा सा दिख रहा है ये pasta. खाने में भी बहुत ही यमी है। और इसे अब हम थोड़ी देर के लिए ढक देंगे ताकि जो pasta है हमारा मसाले के संग और अच्छे से मिक्स हो जाए और थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। तो हम इसे 2 मिनट के लिए ढक देंगे।
बस 2 मिनट बाद हमारा pasta बन के बिल्कुल रेडी है। बहुत कलरफुल, बहुत ही सुंदर दिख रही है। टेस्ट भी इसका बहुत बढ़िया है। ज़रूर ट्राई करिए आप इसको और ये बहुत ही यमी लगता है खाने में। आप इसके ऊपर से और भी मेयोनीज़ डाल के या क्रीम डालना चाहे तो आप फ्रेश क्रीम डाल सकते हैं, बट आप ऐसे ही खाइए, बहुत मज़ेदार बनी है, बहुत ही स्पाइसी, बहुत ही चटपटा। तो रेडी हो गया हमारा pasta बनके। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बिल्कुल आप लोगों का सपोर्ट मिल रहा है मुझे और बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत thank you आप लोगों को, आप लोगों के सपोर्ट के लिए। ऐसे ही बने रहिए मेरे साथ, मुझे सपोर्ट करते रहिए। Thanks for watching.